हुआ हैं मैं डॉक्टर संजय भर दौाँच और आज हम पढ़ने जारहे हैं बी आ पार्ट सी सेगनेंट पेपर को और यहैं आई जीपी गा जिसमें लिखा है संगी और राश्टपती के बारे में हम पढ़ते हैं तो एक तो बात आईगी खििए फिर फिर उसका निर्वाचन कैसे होगा तीसरी बात जो आएगी कि उसका चुनाव एपरत्यश क्यों होता है कारेकाल क्या है उसकी उनमुक्तियां क्या है और उसका योगदान और राश्पती की उपर क्या महावयोग लगा जा सकता है लगता है तो उसकी क्या बात होती है क्या प् पढ़ेंगे और इसक्तियां जो हैं यह दो प्रकार की होती है, एक होती है कारपाली का संबंदी और दूसरी होती है संकिट कालीन, तो यह करीब तीन पार्ट में जाएगा, फिर्स पार्ट में हम लोग जो है इसकी योग गिता निर्वाचन और राश्पती के बारे में सम्विदान में कहा गया है कि भारत का एक राश्पति होगा। संग की कारपालिका शक्ति राश्पति में नहीत होगी। और वैस का प्रयोग सम्विदान के अनुसुरा स्वेम तथा अधिनस्त पदादिकारियों द्वारत करेगा। इस प्रकार संगी कारपालिका में राश्पती और मंतिरी परिशाद होंगे राश्पती कारपालिका का ओपचारिक प्रधान होगा तो मंतिरी परिशाद कारपालिका की वास्तिक प्रधान तो भारती संग की कारपालिका की प्रधान को राश्पती कहा जाता है यदिपी कारपालिका के प्रतान का नामकरण अमेरिकी सम्विधान के समान है लेकिन भारती राश्पती के कार और शक्तियां अमेरिका राश्पती के समान नहीं है यह हमें याद रखना है अमेरिका में अध्यक्षात्मग विवस्ता में कारपालिका को वैधानिक प्रमुख बनाया गया है जबकि भारत में कारपालिका का वैधानिक प्रधान है और भारती संग में उसकी स्थिति अमेरिकी राश्पती के स्थान पर ब्रेटिश समरार जैसी होती है ठीक है अब राश्पती पद की योगिताएं क्या हैं तो सम्विधान में राश्पती के पद पर निर्वाचित होने वाले व्यक्ति के लिए निम्ण योगिताएं निश्यत की गई हैं नमबर एक भारत का नागरिक हो दूसरा वह 35 वर्ष की आयू पूर्ण कर चुगा हो तीसरा वह लोग सबा का सदस्य निर्वाचित होने की योगिता रखता हो इसके अतरिक ऐसा कोई भी व्यक्ति जो भारत सरकार राज्य सरकार या किसी स्थानी सरकार के अंतरगत पदारिकार हो राश्पती के पद का उम्मीदवार नहीं हो सकता इस संब्ध में संग के राश्पती उपराश्पते राज्य के राजपाल और संग अत्वा राज्य के मंत्रियों को सरकारी अधिकारी नहीं समझा जाएगा राश्पती भारती संस्था अत्वा राज्यों के विधार में अन्य कोई वेतर भोगी पद ग्रहन नहीं कर सकता तो हमें जब हम यह सारी योगईता हैं पढ़ते हैं तो कई बार हमें आश्यर होता है कि इतनी कम योगईता हैं राश्पति के लिए लेकिन समीदान निर्माताओं ने जानमुझकर ऐसा इसलिए किया है कि भारत का प्रति सम्मान प्राप्त हो वर्तमान में भारत के राश्पति कोविंद हैं और आप जानते हैं कि वह भी कोई इतने ज्यादा प्रसिद्य व्यक्ति नहीं थे और जब वो लाइम लाइट में हैं तब भारत की जन्ता को उनकी विशेश्ताओं का पता चला अब राश्पति का निर् अब आप देखेंगे एकल संक्रमणिय मत्थ पद्दिती क्या है तो एप्रत्यक्ष निर्वाचन है राश्पती का इस राश्पती का चुनाओ एप्रत्यक्ष रूफ से ऐसे निर्वाचन मंडल द्वारा किया जाएगा जिसमें नमबर एक संसत के दोनों सदनों के सबग आदियो негоohy की निर्वाचे सदसे संबलित हों गे राश्पती की निर्वाचकमंडल में राज्यों की विधानसवाओं और अब संगियה छेतर की विधानसवाओं को इसलिए संबलित किया गया है कि राश्पती ना केवल केंदरी शाषन वरन संपूर भारती संग का प्रदान होता है समिदान सवा में पंडि जवाला नहरूरे का था कि राश्पती की निरवाचक मंडल में संगी संसत के सासत राज्यों के विदान मंडल के सदस्यों को संबलित कर इस बात का प्रेदन किया गया है कि राश्पती का निरवाचन दली अधार पर ना हो और संग के इस सरवच पद को वास्तिक रूप में राश्टी पद का रूप प्राप्त हो सके अब एकल संक्रमणी मत पदिती क्या है संसर तथा राजियों और संगी छेत्रों की विदान सबाओं के निर्वाचे सदस्यों द्वारा राश्टी का चुनाओं आनुपातिक प्रतिनिद्ध पदिती के नुसार एकल संक्रमणी मत मतलब सिंगल ट्रांसफरेवल वोट द्वारा होगा इस चुनाओं में मतदान गुप्त मतपत्र द्वारा होगा और चुनाओं में सफलता प्राप्त करने के लिए उम्मीदवार के लिए नियूनितम कोटा प्राप्त करना आवश्चक होगा अब नियूनितम कोटा क्या है उसके लिए एक फर्मूला है नियूनितम कोटा बराबर दिये गए मतों की संख्या बटे निर्वाचित होने वाले प्रतिनिदियों की संख्या प्लस एक तो उपर आगाएंगे जितने टोटल मर्थ हैं और इसके नीचे आजाएंगा जितने प्रतिनिदी खड़े हो रहे हैं जिसे दो हो रहे हैं तो दो प्लस एक नियूंतम कोटा की विवस्ता क्यों की गई है ताकि इस पस्ट भगुमत प्राप्त होने पर ही एक व्यक्ति को राश्पत्य का पद प्राप्त हो सके जिससे इस पद के अनुकूल सम्मान का पात्र हो सके इस पद्धिती के अंतरगत प्रतिक मत दाता के दोरा अपने मत पत्र में उतनी ही पसंद व्यक्त की जाती है जितनी संख्या में राश्पत्य पत्र के अमीदवार होते हैं जैसे सरपत्म पहली पसंद में पत्राप्त वरीता ए लिग दिया पहली पसंद के मतों की गढ़ना में किसी अमीदवार को चुनावी कोटा मतदातों का इसपस्ट वहमत मिल जाता है तो ठीक तो दूसरी पसंद के मतों की गणना फिर नहीं की जाती लेकिन यदि पहली पसंद के मतों की गणना से किसी भी उमीदवार को चुनाओं कोटा पराप्त ना हो तो फिर दूसरी फिर तीसरी पसंद के मतों की गंड़ना की जाती है जन प्रतिनेजित्व के अधार पर मतदाता के मतका मूली निर्धारन अमूली निर्धारन एक मतका कैसे होगा तो भरत के राश्पती को जिस निर्धारन दोला निर्धारन निर्धारन थे कोनों कोन होगे लगबग 10 लाख निर्वाचकों का प्रतिनित्व करता है अब हम उत्तरपदीश राजी की विदानस अब का सदसे देखें तो लगबग ढ़ाई-लग मत्दातों का प्रतिनित्व करता है लेकिन सिक्किम और अच्रपदीश के विदानस अब सदसे केवल कुछ हजार जनता का प्रतिनित्व करता है तो इसलिए ये विवस्ता की गई है कि निर्वाचक मंडल की प्रतिक सदस के मत का मूल या मतों की संख्या निम्र सिद्दानतों के अधार पर निश्यत की गई है इसलिए समस्त राजियों की विदान सभाओं के समस्त सदस्यों की जितने मत हो उतने ही मत संसत सदस्यों द्वारा दिये जाने चाहिए अब निर्वाचिर मंडल के प्रतिक सदस्यों के मत का मूल या मतों की संक्या जानने के लिए अब एक फर्मूला है और वो सूत्र या फर्मूला क्या है जो लिखा हुआ है इसको देखिए किसी भी राज या संगी छेतर की विदान सभा के सदस्य के मतों की संख्या या मूले बराबर राज या संगी छेतर की जन संख्या बटे राज विदान सभा या संगी छेतर की विदान सभा के नेज़वाचित सदस्यों की संख्या उधारन के लिए अगर हम राजिस्तान ले ले तो उपर आजाएगा राजिस्तान की जन संक्या कितनी है नीचे आजाएगा राज्य की विदान सभा या संगित छेतर की विदान सभा के अपने विदान सभा में 200 सदस हैं तो दोसों आ जाएंगे और भागफल आएगा सो एक हजार का भागफल है एक हजार तो एक तो ये बात आगई दूसरा आता है संसद के प्रतेग सदन के निर्वाचित सदस्य के मतों की संख्या मूले